uljhanmohbtkii part 3। राज केबिन में अपनी चेयर पर आंखें बंद कर लेटा हुआ था। वह पुरानी दिनों की यादों में डूब गया था। रॉयल होटल की पार्टी वाली रात उसकी ज़िंदगी की सबसे हंसी रात थी। जिस तरह नैना ने उसका प्यार स्वीकार किया था वो सच में उसके लिए हैरान कर देने वाला था। नैना अब सारी उलझन में मुक्त हो सुकून से बैठी हुई खिड़की के बाहर सड़क पर पड़ती हल्की बारिश की बूंदों को देखने लगी। आज सब ठीक हो गया था। नैना और करण का इंतज़ार और उसका राज का भी, पर ऋचा के लिए उसे अभी भी थोड़ा बुरा लग रहा था। वह जानती थी कि एक न एक दिन उसे भी उसका प्यार मिल ही जाएगा। राज मुस्कुराते हुए बोला, नैना एक बात पूछूं? नैना ने कहा, हाँ। राज बोला, तुम कहीं किसी दबाव में तो हाँ नहीं कर रही हो? मतलब कि तुमने मुझे गलत समझा और फिर सच पता पड़ने पर रिएक्ट होने पर तुम मुझे खुश करने को हाँ कर रही हो। नैना बोली, ऐसा कुछ नहीं है राज। जिस तरह मेरे पास होने से तुम्हारे दिल की धड़कन बढ़ जाती है, उसी तरह तुम्हारे करीब आने से मेरे दिल की धड़कन बढ़ जाती है। मैंने ऐसा कभी भी महसूस नहीं किया। मैं समझ नहीं पा रही थी कि ये सब क्या है, कैसे प्यार कर सकती हूँ जब मुझे इसमें भरोसा ही नहीं। लेकिन आज तुम्हें खोने के डर से मुझे एहसास हुआ कि मैं तुम्हारे बिन नहीं जी सकती। आज मुझे महसूस हुआ है कि तुम कितनी ज़रूरी हो मेरे लिए। राज बोला, मैं भी तुम्हारे बिना एक पल नहीं जी सकता। लगभग 2 साल इंतज़ार किया है तुम्हारा, अब और नहीं कर सकता। अब कभी मुझे छोड़कर मत जाना नैना, जीने की वजह बन चुकी हो तुम। नैना ये सुन राज की ओर बड़े प्यार से देखने लगी। तभी राज का ध्यान उसके भीगे बालों और कपड़ों पर गया। हालांकि वह खुद भी भीगा हुआ था, पर नैना के आगे उसे कुछ सूझता कहाँ था। राज ने अपनी सीट के नीचे से एक छोटा सा टॉवल उठाया और नैना की ओर थोड़ा आगे बढ़ उसके भीगे बाल को पोंछने लगा। नैना ने कहा कि वह खुद कर लेगी, लेकिन राज ने उसकी एक ना सुनी। वह कहने लगा कि आज मुझे तुमने हक दे दिया है तो इस्तेमाल तो करने दो, क्या पता कल को तुम्हारा मन बदल जाए और फिर से तुम पत्थर दिल बन जाओ। नैना मुस्कुराते हुए उसे देखने लगी। राज बोला, ऐसा क्या देख रही हो? नैना बोली, यही कि कितना ज़्यादा प्यार करते हो तुम मुझसे। क्या तुम हमेशा मुझसे इतना ही प्यार करो?